जहिएंद। दोस्तों, आपका स्वागत है आपके अपने पसंदीता चैनल Study and Updates में जहिएंद दोस्तों, मैं आज कमल आप सही का स्वागत करता हूं चैनल Study and Updates में और आज के स्वीडिवें हम लोग düş्देमेरT आछ रई सम्टोtan तो उन सभी जगह यह पेपर आपको काम आएगा और इसे देखिएगा बहुत एच्छे-च्छे प्रसेस में दिये गए हैं इस प्रकार से इस वीडियो के बाद आपका चार का चार पार्ट हो जाएगा और इसके बाद इसका लाइफ मॉक्टिस जो है वह भी दिये जाएगा जिसका लिंक आपको decision box में मिले जाएगा तो महां से जाकर आप मॉक्टिस ट्रेंड कर सकते हैं और देख सकते हैं कि आपको कितने marks हांसिल हो रहे हैं ठीक है तो से लिए शुरू करते हैं 51 दिया गया है the correct value of 0.1 plus 0.1 का whole square इसका मान निकालना है ठीक है क्या से निकलेगा 0.1 ही होगा 0.01 ठीक है अब इसकी value change होगी square है तो 1 का square 1 ही होता है ओके और यहां पर क्या है दिखिए दो टर्म है तो दो चार होँचा है एक दो टीन चार ठीक है यहां बड़ेश मेल आ गया यह क्या हो जाएगा बताईए finally यह हो जाएगा 0.0101 यह जाएगा ना कहां दिया गय है तो 51 का यह उत्तर हो जाएगा ठीक है आगे बढ़ें चलिए 52 दिया गया है अलीश नमर ऑफ फूर डिजिट वेन इंक्रीजड बाइफ इस कंप्लीटी डिवीजिबल वाइट 12 15 20 और 35 दा नम्मर इस कहा जा रहा है कि चार अंगों की एक न्यूंतम संख्या में पांस की विर्धी करने पर वह 12 15 20 और 35 से पूरी तरह विभाज है तो वह संख्या क्या है यह आपको बताने है देखिए आप जानते हैं ना चार अंगों की सबसे शूर्टी संख्या क्या होगी चार अंगों की यह आपका 1000 होता है ठीक है तो 1000 के आसपास ही होगा देखिए वैल्यूज भी है सब दिये गए हैं लेकिन यह कैसे निकलेगा तो सरपरतम क्या कह रहा है कि 12 15 20 और 35 से विभाजी हो तो 12 15 20 और 35 का क्या ना आप LCM लेलो ठीक है ब्लसी म् 높के तो 53 शे लगा जैते हुए 5 से लंगा तो यह क Holz दीलाएं यह संर्क जाएगा यह 4 दिए तक को अपको सकते हो लाकर आप आसानी से इसको निकाल तकते हो एक तो नॉर्मल है कि 420 को अब किस से गुना करें और उसमें 5 जोड़ दें कि वह कम से कम 4 डिजिट वाले संख्या में आजाए तो आप देखना यदि 420 को 2 से 420 को 3 से 2 से गुना करने पर 840 निकल गया आता है ठीक है और 3 से गुना करने पर 12 से निकल गया आता है तो 4 अंको वाले तो यह हुआ यहां पर क्या करते हैं 420 इंटू एन की जागा 3 पलस 5 डैट इकुल्स टू 1260 पलस 5 तो वह संख्या क्या निकल के आ गई 1265 तो 1265 देखिए आपके बी में दिया गया है है ना तो 52 का बी उत्तर बुजाएगा ओबर आल क्या किया गया एक बार आप समझ लेना कि 4 रंगों की सबसे शोटी संख्या निकालनी है जो कि 12-15, 25, 25 से पुर्णता विवाज होगे ठीक है तो इसमे क्या करते हैं आलल से निकालते है और ऐसी moam क्या निकालकर इसको उस संख्या करते हैं जो मीनिमङए मुशा गया जिसकी चारउक होजी पूचा गया तो चारंकों के कर दिया प्रस्ट में जैसा कहा गया कि पॉंच जोड़ना है पॉंच की विर्थी कर दिया फिर ये बारा सो साथ निकला प्लस फाइब बारा सो पैसा निकलती से लाए ठीक है कुछ नहीं था थोड़ा सा गुमाया गया है बस ठीक है चलिए आगे बढ़ें 53 दिया गया है find the missing number in the sequence अनुगरम में लापता संखें की पहचान करना है यहापर दिया गया है 3, 6, 11 और 18 तो अगला टर्म क्या होगा ये बताना है तो देखिए सर पर सम्देखिए 3 और 6 इनके वीच क्या difference है 3 पलस 3 का तो ये हो गया 6 फिर दिया गया है 6 और 11 तो यहाँ पर आप देखना यह 6 पलस 5 ठीक है 3 पलस 2 कर दिया गया तो यह आपका आगया 11 अब फिर देखना 18 कैसे निकलता है 11 पलस 7 इक्वल्स टू देखिए 5 में पलस 2 कर दिया गया और 7 एड कर दिया गया यह आपका 18 आ गया ठीक है similar इसी प्रकार अगला टर्म होगा ना अगला टर्म पर ले यह लिखिए 18 पलस अब 7 में फिर दो एड करो 9 हो जाएगा 18 पलस 9 इक्वल्स टू क्या देखा 27 निकल के आ गया कहां दिया गया आपके बी में तो 53 का बी उत्तर हो जाएगा ठीक है आगे बढ़े है 54 दिया गया है 8 men can paint a house in 5 days how many men will require to paint the same house in 4 days कहा जा रहा है कि 5 दिनों में एक घर को आर्ट प्रूस रंग सकते हैं तो 4 दिनों में उसी घर को रंगने के लिए कितने पुरूस की आविसकता होगी तो बहुत इच्छा प्रस्न है देखिए सिंपल सी बात है एक क्नियम पे जाते हैं 5 days में क्या होता है कि 8 men paint करता है ठीक है तो एक दिन में कितने लोग की जरूत होगी तो एक दिन में 8 गुने फाइब लोगों की जरूत पड़ेगी ठीक है तो कहता है चार दिन ना तो चार दिन में क्या हो जाएगा 8 इंटू 5 बटे 4 यह हो गया 2 times equals to 10 men यदि चार दिन में काम खतम कराना है तो 10 मनुसर की जरूरत होगी 10 पुरूस B में दिया गया है तो 54 का B उत्तर हो गया ठीक है आ इलाउन केंडू दू सेम वोकिंग सिक्टी डेज दें टाइम टेकेन बाई एलाउन तू तू डौ वागेज कहा जा रहा कि ए और भी दोनों मिलकर 15 दिन में एक काम को कर सकते हैं फिर ए दौरा कितना समय लिया जाएगर उस कारी को करने के लिए यह पुछा गया बहुत ही आसान प्रस्न है दोनों जब साथ करते हैं तो क्या करते हैं कि एक काम पर क्यापसिटी निकाल देते हैं दोनों की एक दिन की एक दिन की क्यापसिटी यह आप निकाल दोगे ना प्रस्न सोल हो जाएगा तो एक दिन में वो एक बटे 15 काम करते हैं दोनों मिलकर और फिर क्या होता है कि B अकेले एक दिन में एक बटे साथ काम करता है तो इसको घटा दो जो बचेगा वहाँ आ जाएगा आपके एक का ठीक है तो सिंपल सी बात है यह आपका साथ हो गया पंदरच्चो के मैनस 1 इकोल स्टू 3 by 60 काट दीजिए 20 ठीक है तो नीचे जो आता है न हर में यद है यह को उस कायरे को फिनिस कर देंगे ठीक है तो 55 का सी उत्तर हो गया ठीक है अब चलिए आगे बढ़ते हैं 56 दिया गया है इफ दा एज ऑफ क्यूब इंक्रीज बाई हंड्रेड देन दा सॉफेस एरिया ऑफ दा क्यूब इंक्रीज बाई कहा जा रहा है कि यदि किसी घं के किनारे को सौ परसेंट बढ़ा दिया जाता है तो घं के सतह का चिदरफल कितना बढ़ जाएगा ठीक है सर्फेस एरिया की बात की जा रही ना और क्यूब का सर्फेस एरिया क्या होता है सिक्स एस्कॉर अब क्या हो रहा है कि यह जो ए है यह डवल हो गया ठीक है इंक्री 2A हो गया, तो new cube का हमें क्या निकालना है, surface area, ठीक है, new cube का surface area equals to 6 into 2A का square equals to 24A square, ठीक है, जब आपके पास ये आ गया, तो percentage निकालना आता है, क्या हो जाएगा, 24A square minus 6A square by 6A square into 100, क्या हो जाएगा, बताइए, ये आपका हो जाएगा, 18A square by 6A square into 200, तीन जा में कट गया, equals to क्या हो जाएगा, 300% increment आ जाएगा, उसके surface area में, तो 300% आपके C में दिया गया है, तो 56 का C उत्तर हो जाएगा, ठीक है, आगे बढ़ने से पहले मैं कहना चाहूँगा, कि free mock test, जो की online है, उसके link आपको description box में दिये गए है, आप जाकर test दे सकते हो, ठीक है, उसमें आपको 100 question देखने को मिलेगा, हिंदी वाले हिंदी में जाएगे, और English वाला जो चूज करेंगे, वो है English में, दो अलग-लग set रहेंगे, तो जो हिंदी करना चाहते हैं, वो हिंदी वाले select करें, जो English करना चाहते हैं, वो हिंदी वाले select करें, और पीडियाप्स वेगेरा, सबका link आपको description box में मिल और कोई भी जानकारी आपको हासिल करनी है, तो आप हमें WhatsApp, या फिर Telegram, इस पर message कर सकते हैं, टेलिग्राम नमर है 7979946092, ज्यादा तर आप लोग Telegram का परियोग करें, पीडियाप्स वेगेरा जो भी आपको खरीद नहीं हो, आप वहाँ पर खरीज सकते हैं, ठीक हैं, चल आगे बढ़ें, चलिए आगे बढ़ते हैं, 57 दिया गया है, तो area of shaded region in the given figure is, दिये गए आकरती में हमें, इस shaded region का हमें area निकालना है, यह जो shaded region है ना, इसका area निकालना है, तो कैसे निकलेगा, बताएए, क्या करें कि यह area निकल जाएगा, तो सर परसम हमें क्या करना है, semi circle का area निकालना है, ठीक है, area of semicircle, minus, semicircle मतलब, earth with minus, इसमें एकन तिर्भूज दिया गया है, ठीक है, आप देखना यह तिर्भूज है, और आप देखो, यह 45, 45, जब यह 45, यह 45, तो यह 90 तो बुड़ा-बुड़ा हो जाएगा, ठीक है, तो iso-scale strangle हो गया, अब इस iso-scale strangle में आप यह देखना, कि यदि यह o point है, और यहां से यहां a है, तो यह क्या हो जाएगा, यह भी आपका a हो जाएगा, और यह भी आपका a हो जाएगा, क्योंकि यह सब क्या है, यह सब radius है, ठीक है, और यह पूरा whole हो गया, 2a, ठीक, इतना समझ गे, यह समझ गे तो प्रसम solve, अब इसमें क्या करना है, कि हमें तिर्भूज का चतरफल खटा देना है, 1 by 2 into base into height, ठीक है, अब फर्मूले में डाल दीजिए, फर्मूले में डालेंगे, तो earth width का चतरफल क्या हो जाएगा, pi r square न, pi r कितना है, r आपका a है, तो a का square, और बट्टे में 2, ठीक है, यह यह आपका earth width का चतरफल, minus 1 by 2 into base कितना हो जाएगा, देखिए, a बलस a equals to 2a हो गया, ठीक है, और h कितना हो जाएगा, height इसका a हो जाएगा, ठीक है, यह क्या हो गया, pi a square by 2 minus 2a square by 2, अब देखना, a square by 2, a square by 2 दोनों में है, क्या a square by 2 common कर लें, तो यहाँ पर क्या बचेगा, यहाँ पर सिर्फ pi बचा और यहाँ पर सिर्फ minus 2 बचेगा, यही आपका answer हो जाएगा, है ना, बहुत आसान था ना, ढूड़िए, a square by 2 minus pi minus 2, यह आपके b में दिया गया है, तो 57 का b उत्तर हो जाएगा, ठीक है, हो गया solve, आगे बढ़ें, 58 दिया गया है, a bookseller gives 12% discount on the printed price, what does a customer pay for a book with a printed price of Rs.75, क्याता है, यह एक पुस्तक विक्रिता, अंकित मुल्य पर 12% की छूट देता है, तो उस book का मुल्य बताना है, जिस पे 75 रुपया अंकित हो, ठीक है, दोखें, बहुत ही simple बात है, क्या करते है, 75 minus 75 का 12%, यही करते हैं, क्या हो जाएगा, 75 minus 9 equals to 66 रुपीज निकल कर चलाएगा, कहां दिया गया है, a में, तो 58 का a हो गया, ठीक है, अगला देखिए, कहा जा रहा है, इफ, mark prices were 80, and price after discount is 153, then the rate of discount is, यदि, अंकित मुल्य एक सो असी रुपया है, और छूट के बाद के कीमत 153, तो कितना छूट मिला देखिए, एक सो असी मैनस, एक सो तिरेपन, कितना छूट मिला यहां पर देखिए, यहां पर 27 रुपय का छूट मिला, ठीक है, और 27 को 180 के मान के साथ value निकाल देना है, तो percentage कैसे निकालते हैं, 27 जो है, वह 180 का कितना पॉसेंट होगा, बताइए, तीन नमा साथाच, तीन चे का ठारा, तीन दो निचह, तीन तीन नौप, दो पंचे, दस, तो 3 इन्टू 5 इक्वल्स टू 15 परसेंट, कहां दिया गिया है, आपके D में दिया गिया है, 59 का D उत्तर हो गया, पहले हमने डिफरेंस निकाल लिया, और फिर उस 27 का 180 के रिस्पे में परसेंटेज निकाल लिए, ठीक है, चलिए आगे बढ़ाया, अब चलिए अगर ये परसेंट पे कह रहा है, कि 10 सिंकल डिसकाउंट इक्यू वाइलेंट वाइट, टू सक्सेसिव डिसकाउंट ऑफ 10 परसेंट और 20 परसेंट के दो क्रमिक छोट के बराबर, एकल छोट क इसको, 10 इंटू 20 बटे 100 को, क्या हो जाएगा ये, 30 मैनस 200 बटे 100, क्या बचा, 30 मैनस 2 इक्वल्स टू 28 परसेंट, कहां दिया गया है, बी में, तो 60 का उत्तर क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा, ठीक है, आगे बढ़ें, अब देखें, बहुत अच्छा प्रस्न है, कह रहा है, 22 कारेट गोल्ड is mixed with 18 कारेट गोल्ड in the ratio of 1 is to 2, to get x कारेट गोल्ड, ठीक है, then the value is, कहरा कि 22 कारेट और 18 कारेट सोने को एक साथ 1 is to 2 के नुपात में मिलाया जाता है, फिर x का मान क्या होगा, बहुत ही आसान प्रस्न, देखें, 22 कारेट, 18 कारेट, इसके लिए हमें क्य करना है, तो क्या करते हैं, कि यहां पर 22 में से x घडा लेते हैं, और यहां पर क्या करते हैं, कि x में से 18 घडा लेते हैं, तो आपकी यह value निकल कर चलिया आएगी, ठीक है, यह जानते हैं, तो प्रस्न आपका solve, यहां पर क्या हो जाएगा बताएए, यहां पर x मैनस 18 by 22 मैन X जो की बराबर है 1 by 2 के यह नुपात है अब cross multiplication कीजिए क्या हो जाएगा 2X minus 36 जो की बराबर है किसके 22 minus X के अब चरवाल एक साथ और चरवाल एक साथ 2X plus X equals to 22 plus 36 तो 3X equals to क्या हो जाएगा 58 अब X equals to जगा X equals to 58 by 3 काट यह तो 57 होता है 19 में 19 इस्टू 1 by 3 यह निगल कर चलाएगा तो यह देखिए आपके of Y and Z when Y equals to 45 and Z equals to 20 X equals to 200 when Y equals to 90 Z equals to 30 then X is कहा जा रहा है कि Y और Z जहां पर Y क्या है 45 और Z 20 है तो उस जगा का X आपका 200 है ठीक इसी परकार हमें क्या निकालना है गुणनफल का अनुक्रमाव बात ही निकालना है किसके लिए Y equals to 90 और Z equals to 30 के लिए इसका एक फर्मूला है उस फर्मूले को यह आप जानते हैं तो प्रस्णा आप स्वाल कर देंगा है यहां पर आप जानते हैं क्या होता है प्रस्णा आपका स्वाल हो जाएगा ठीक है अब देखना X equals to उपर वाले में देखना X equals to 200 दे रखा है तो 200 जो की बडाबर होगा K into Y कितना है 45 45 into 20 ठीक है हो गया न तो K equals to क्या हो जाएगा K equals to 200 by 20 into 45 इससे यह काट लो यह 10 times में अब यह देखो यह क्या हो जाएगा 5 2 जा 5 9 जा that's equals to 2y 9 निकल के आगया ठीक है अब जब K की value आपको निकल के आगया तो अगला X क्या होगा अगला X जो होगा वह K Y Z हो जाएगा और अब value हम इसकी डालेंगे तो K आपको पता है K equals to 2y 9 निकल के आया है Y equals to 90 है और Z equals to 30 है ठीक है यह आपका 10 times में कट गया यह आपका 600 निकल के चला आया तो C में दिया गया है तो सक्षी 2 का C उत्तर हो गया ठीक है चली आगे बढ़ते हैं चली आगे बढ़ते हैं अगला दिया गया है सुषी 3 का C उत्तर हो गया ठीक है चली आगे बढ़ते हैं चली आगे बढ़ते हैं 64 दिया गया है कहता है कि 20 लड़कों की एक कच्छा में औसतायू 12 वर्स है यदि कच्छा में पांच नहें लड़के आते हैं जिसके कि औसतायू 7 वर्स है तो फिर कच्छा का औसतायू क्या हो जाएगा देखें बहुत ही आसान है क्या करते हैं पहले पुराने वाला वेट निकाल लेते हैं तो 20 इंटू 12 ठीक है प्लस 5 इंटू 7 और बटे में क्या हो जाएगा 20 स्टुडेंट प्लस 5 स्टुडेंट इक्वस्टो कर लीजिए यह आपका 240 निकल कर आ गया 240 प्लस 35 बाई 25 यह आपका 275 बाई 25 हो जाएगा रस इक्वस्टो 11 यह ठीक है जोडी 11 यह आपके बी में दिया गया है तो 64 का बी उत्तर हो जाएगा ठीक है चलिह आगे बढ़ते है 65 दिया गया है A man travels from A to B at the rate of 7 km per hour and come back from B to A at the rate of 5 km per hour. The average speed of man for whole journeys कहा जा रहा है कि एक आदमी A से B तक 7 km परती गंटे की दर से यात्रा करता है और B से A वापस जो है वह 5 km परती गंटे की दर से यात्रा करता है. तो पूरी यात्रा के लिए औसत गती क्या होगा? क्या फर्मूला है इसका बताइए इसका फर्मूला है 2 A B by A plus B तो देखिए 2 into A 5 B 7 by 5 plus 7 equals to क्या हो जाएगा? 70 by 12 equals to 5 is to 5 by 6 km per hour ना? तो दिए C में दिया गया है ना? तो 65 का उत्तर क्या हो जाएगा? C हो जाएगा. चलिए आगे बढ़ते हैं 66 दिया गया है. The Ratio of Cost Price and Selling Prices 20 is to 25 then the Profit Percent. Simple सी बात है जितना Profit बंडा उसको बना दिजे ना? इसको क्रामूल मान लिजे इसको भी क्रामूल मान लिजे और यहाँ पर Profit 5 रुपेगा हो रहा है तो 5 into 100 बटे 20 ठीक है? अब इसको कट कर दिजे क्या हो जाएगा? यह आपका 5 times में equals to 25 परसेंट कहा है? यह में 66 का यह उत्तर हो गया. ठीक है? आगे बढ़ हैं. 67 दिया गया है. एक पैपारी है जो कि अंकित मुल के 6 by 7 पर किसी चीज को खहिता है और इसको 14 इस्टू 2 by 7 परसेंट अज इक पर बेजता है. तो लाव क्या है? देखना यहाँ पर यदि 100 मानकर solve करेंगे तो प्रसन थोड़ा first जाएगा. क्योंकि दोनों के हर में क्या है? साथ है. तो हर में साथ है ना तो simple थी बात है. 100 को 7 से multiply कर लेते हैं 700. यहाँ पर हम लोग अंकित मुल्य 700 मान लेते हैं. ठीक है? अंकित मुल्य equals to 700. जब यह मान नहीं है तो प्रसना आपका solve हो जाएगा. अब बताएए CB क्या हो जाएगा? जिस पर ट्रेडर खरीदा ना? तो 700 अगुने 6 बटे साथ यह आपका 100 टैम्स में equals to 600 रुपीज खरीद का परा. अब एक सीच यहाँ पर आप गौर करना. Selling price क्या हो जाएगा? Selling price equals to हो जाएगा. आपका 700 में तो उसने अंगित मुल्य कर रखा है. पलस 700 का 14 is to 2 by 7. तो 14 is to 2 by 7 equals to क्या होता है? 100 by 7 ना? देखिए यह हो जाएगा आपका into 100 by 7 बटे 100. ठीक है? देखिए यह आपका कट गया. 100 टैम्स में यह कट गया आपका. एक स्टू क्या हो जाएगा? 800 ठीक है? Selling price 800 और यहाँ पर क्या है? cost price आपका 600 बटा. तो लाफ परसेंट क्या होगा? लाफ परसेंट बडावर. लाफ गुने 100 बटे करें हैं मूल. तो लाफ क्या हो जाएगा यहाँ पर? 800 मैनस 600 बटे 600 इन्टू हंड्रेड इकोल्स टो क्या हो गया आपका? 200 इन्टू ह 600 बटे 600 इससे ये काट दिजे 2 3 जा इकोल्स टो 100 बाइ 3 इकोल्स टो 33 इस टो 1 बाइ 3 परसेंट कहां दिया गया है? C में तो 67 का C उत्तर हो जाएगा. ठीक है? आगे बढ़ा है? 68 आपको दिया गया है. If 90% of X is 315 किलो मेटर, then the value of X कहा जा रहा है. यदि X का 90% 315 किलो मेटर है. तो X का मान निकालना है. बहुत ही सिंपल हो जाएगा ना. क्या हो जाएगा? X equals to X equals to 315 into 100 by 90. इससे ये काट दिजे और ये आपके 35 times में कट गया. equals to क्या हुआ? 35 into 10 equals to 350. कहां दिया गया है? B में. 68 का उत्तर B हो जाएगा. ठीक है? चलिए आगे बढ़ा है. अब देखना 69 दिया गया है. Mr. A spent 78% of monthly income and saved the rates. If annual saving is 22,440, his monthly income is. कहता है कि A अपनी मासिक आई का 78% खर्च करता है और बांके का बचत करता है. तो उसकी वार्सिक बचत क्या होगी? देखिए वार्सिक बचत के लिए सबसे पहले एक मेहने का निकाल लेजिए. तो 22,400, ठीक है? और divide by 12 equals to क्या हो जाएगा? यह आपका 1870. और थात महिनी में हुआ 1870 रुपे बचा लेता है. अब आप देखना कहता है कि जो 100% वो कमाता है उसमें से 78% खर्च कर देता है. बचता कितना है? उसका 22% जो की बराबर है 1870 रुपे के. तो 22% equals to 1870. ठीक है? तो इसका 100% निकालेजिए. बस प्रस्न सॉल्फ हो गया. 1870 into 100 rate. बटे में क्या हो जाएगा? 22. ठीक है? आप इसको कट कर दीजिए. यह आपके 8500 में convert हो जाएगा. तो एक महिने की अर्णिक कितनी हो गई? बी हो जाएगी उसकी 8500. ठीक है? आगे बढ़ें. 70 आपको दिया गया है. The ratio between the rates of walking of A and B is 2 to 3. If time taken by B to cover a certain distance is 36 minutes, the time taken by A to cover that much distances कहता है. कि A और B के चलने की दरका जो अनुपात है, वर 2 to 3 है. यह जी एक निशित दूरी तया करने के लिए कि B द्वारा 36 minutes का समय लिया गया, तो A को दूरी तया करने के लिए कितने minutes का समय लिया जाएगा? देखिए बहुत यह आसान प्रस्ण है, बस एक चीज़ आपको पता होना चाहिए. ठीक है? यहाँ पर जो अनुपात दिया गया होता है, यह स्पीड का जो अनुपात होता है, वह रिसी पोकर होता है, किसके? टाइम के अनुपात के. यह यदि आपको पता है, तो प्रस्ण सौर्ब हो गया, यहाँ पर दकी यह वाकिंग रेट दिया गया ना, वाकिंग रेट क्या हो जाएगा? 2 इस्टू 3 और टाइम टेकिंग क portion कि B जो है, वह आपको 36 मिट का समय लेता है, तो 2X इक्वल स्टू 36 मिनट, तो X इक्वल स्टू क्या हो जाएगा? 36 बटे 2 इक्वल स्टू 18 मिनट, ठीक है? अब प्रस्ण पर आएए, एक इतना समय लेता है? 3X ना, तो 3 और X का बेल्यू 18 मिनट, तो 18 से multiply क्या जाएगा? 54 मिनट निंगल के आजाएगा, कहां दिया गया है? B में, 70 का उत्तर B हो जाएगा, देख लिए आपने, बहुत ही आसान है ना? चली, आगे बढ़े, 71 दिया गया है, आट रेन, 100 मिटर लोंग, रनिंग अट दा, 36 किलो मिटर पर आवर टेक्स 25 सेकेंड तू पासा ब्रीज, कहता है कि 100 मिटर लंबी एक रेल गारी है, जो 36 किलो मिटर पर गंटे की रफतार से चल रही है, वह एक पुल को पार करने में 25 सेकेंड का समय लेती है, तो पुल की लंबाई, एक चीज़ आप देखना है, स्पीड जो है, किलो मिटर पर आवर में, टाइम सेकेंड में, तो क आपके स्पीड निगल कर चली आई, जो आपके पास ये स्पीड है, तो प्रसन सॉल्व कर सकते हो, आराम से सॉल्व कर सकते हो, इस पीड इकोल स्टू इस्टेंस भाई टाइम, तो देखिए, स्पीड 10 मीटर पर सेकेंड, इस्टेंस कितना हो जाएगा, 100 जो की ट्रेन की ल एक्स, तो एक्स इकोल स्टू क्या हो जाएगा, 250 मैनस 100 इकोल स्टू 150 मीटर ना, कहां दिया गया है, सी में, 71 का सी उत्तर हो जाएगा, ठीक है, प्रसन सॉल्व हो गया, आगे बढ़ें, अब देक्र सेवेंटी टू, बहुत ही बढ़िया प्रसन है, दिया गया है, फान्द 2000 रुप्या हो, समय 2 साल हो, और 6% रेट हो, तो इसका एक फर्मूला है न, डिफरेंस इकोल स्टू क्या होता है, डिफरेंस इकोल स्टू P इंटू R by 100 का स्ट्वाइर हो जाता है, ठीक है, P कितना है, 2000 रुपे, R कितना है, 6 बटे 100, इसका इस्ट्वाइर कर दिजिए, यह आपका हो गया 2000 into 36 बटे यहां पर क्या हो जाएगा चार ठीक है ये तीन से ये तीन काट दो ठीक है अब देखना क्या हो गया ये 72 बटे 10 equals to 7.2 रूपीज 7.2 रूपीज आपके डी में दिया गया है तो 72 का डी उत्तर हो गया ठीक है रसुन सौल आगे बढ़ें 73 दिया गया है अनिल लेंट रूपीज 1000 to Saurab for 4 year and 3000 to Vinod for 2 year if he received Rs.900 as simple interest altogether the rate of interest is क्याता है कि अनिल ने Saurab को 4 सार के लिए 1000 और Vinod को 2 सार के लिए 3000 रूपया दिया और उसको ना 900 रूपया सम्मलित व्याज प्राप्त हुआ तो rate क्या था ये बताना है तो सिंबल सी बात है SI का फर्मूला लगाईए और दोनों के लिए अलग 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 आईए तभी कुस्तन सौलब हुपाएगा तो P T1 R बटे 100 ठीक है पलस यहां पर P1 कर लिजिए P2 T2 R by 100 अब चलिए यहां पर क्या हो जाएगा P1 1000 ठीक है यह time हो गया 4 year rate आपको नहीं प पता है बटे 100 जो की बडावर है 900 के अब देखिये प्रस्ट आपका कैसे सौल होता है ठीक है यह आपका हो गया 900 इक्वल्स टू 40 R पलस 60 R ठीक है तो 900 इक्वल्स टू 100 R हो गया R इक्वल्स टू क्या हो जाएगा 900 बटे 100 9 times में कट गया R इक्वल्स टू 9% कहा दिया गया है D में उत्तर क्या गया 73rd का D हो गया ठीक है आप चलिए आगे बढ़ते हैं 74 और 75 इस ग्राफ से दिया गया इस ग्राफ में आपको देखिए number of people owning two wheelers मतलब दो पहिये गारी जितने लोग के पास हैं वो नमबर इधर दिया गया है और town A, B, C, D इधर दिया गया है प्रस्ट पर यह 74 में कहा दिया गया है, the town which has twist as many vehicle as town A, कहता है कि वह सहर जिसके पास E से दूने बहान है, तो सर परसम देखिए E के पास कितने बहान है, तो E के पास 300 बहान है, कहा जा रहा है कि इसका मतलब किसी के पास 600 होगा, तो 600 वाला डूट यह 600 किसके पास है, A के पास है, है न यह वाला, तो उत्तर क्या होगा यहाँ पर, A हो जाएगा, तो यह कहा दिया गया, town A आपको A में ही दिया गया, तो 74 का A उत्तर हो गया, ठीक है, अब आगे बढ़िए 75 दिया गया है, the number of town that have at the most 400 vehicles, कहता है, सरवजिक 400, वहान डखने वाले नगरों की संख्या, मतलब 400 से नीचे जितने हैं सब को काउंट कर लो, तो 400 से नीचे वाला देखिए, पहले तो यह रेखा बना लेजिए, इस से नीचे कौन-कौन है, देखिए, C है, C देखिए आगया, E आगया, आपका F आगया, कितने 3 ही है न, 3 हो गया, तो उत्तर क्या जाए यहाँ पर, 75 का B उत्त हो जाएगा, ठीक है, कौन-कौन, C, E, F, ऐसे हैं, जिनके पास सरवजिक 400 बाइके हैं, ठीक है, तो इस परकार से आपका 25 प्रसंट खत्म होता है, अब आते हैं, आज के प्रसंटी और, और आज का प्रसंट है, जो कि आपके 2013 के हिंदी से लिया गया है, और इसमें है, कि स् हमारे टेलिग्राम नम्मर 7979946092 पे कॉंटाक्ट कर सकते हैं, आप यहाँ पर टेलिग्राम पे मैसेज करना हो, ठीक है, तो कोई भी दिक्कत हो, यहाँ कॉंटाक्ट कीजिए, या कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दीजिए, और फिर मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक क के लिए जाए हैं